हेलो एवरीवन, आज है ट्वेंटी फोर्थ मई और आज इस वीडियो में हम चौंतीस रुपए के ऐसे बेहतरीन शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसका फ्यूचर आने वाले दिनों में काफी बेहतर होता हुआ दिखाई देगा। देखिए, कंस्ट्रक्शन से जुड़ी हुई ये छोटा सा ये स्टॉक है और हम सबको पता है कि इलेक्शंस अभी खत्म हो चुके हैं और नरेंद्र मोदी की सरकार बनने जा रही है। देखिए, अगर ज, जब से इलेक्शन की घोषणा होती है तब से लेकर जब तक वो जीतते नहीं है तब तक जो कंस्ट्रक्शन का सेक्टर होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट रहती है, क्योंकि क्योंकि बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो बंद पड़े होते हैं। तो जब नई सरकार बनती है, जब नई सरकार वापस से सत्ता में आती है, उसके बाद कंस्ट्रक्शन से जुड़ी हुई जितनी भी कंपनियां होती हैं उन सबके शेयर्स में तेज़ी देखने को मिलती है, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से अलग-अलग प्रोजेक्ट्स निकाले जाते हैं और वो प्रोजेक्ट से उन कंपनियों को मतलब अच्छा खासा मुनाफा होता है। तो यहाँ पर हम एक छोटी सी कंपनी के बारे में बात करने जा रहे हैं, लेकिन वो बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस देने की क्षमता रखता है। नाम आपके सामने आ चुका है ManInfra कंस्ट्रक्शन। देखिए, 34.35 रुपीस का ये शेयर है, आज 5% की तेजी इसमें देखने को मिली है। देखिए, 5% अप रहा है ये शेयर। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर इसके जो हाल फिलहाल जो नत, जो नतीजे आए हैं उसके बारे में भी हम बात करेंगे और इसमें बाइंग करनी चाहिए या नहीं और कितना रिटर्न आप एक्सपेक्ट कर सकते हो आने वाले दिनों में, उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं ManInfra के बारे में पिछले एक हफ्ते का इसका डेटा निकालूं तो पिछले एक हफ्ते में ManInfra के शेयर में 5.72% का ग्रोथ देखने को मिला है। देखिए, ऑलमोस्ट एक हफ्ते तक ये शेयर फ्लैट रहा था और आज एक बढ़िया तेजी देखने को मिली है। 32.35 रुपीस का लो है और 34.20 रुपीस का हाई इसने बनाया है। एक महीने की बात करें तो एक महीने में हालांकि 7.69% की गिरावट आई है। देखिए, 30 रुपए यहां से हाई की बात करें तो 37 रुपीस के आसपास इसका हाई था, उसके बाद कंटिन्यूअस इसमें गिरावट आई, उसके बाद 30 रुपए तक का इसने लो बनाया और उसके बाद जो तेजी आई है वो अच्छी तेजी मैं इसको मानता हूँ। एक साल की अगर हम बात करेंगे तो ManInfra के शेयर में पिछले एक साल में हालांकि 30% से ज्यादा की गिरावट आ चुकी है और उस बीच 51 रुपीस तक का हाई इसने बनाया था और थर्टी रुपीज़ तक का लो बना है। देखिए अभी ये ट्रेड कर रहा है थर्टी फोर रुपीज़ के अराउंड और एक साल में ये शेयर तीस रुपए से नीचे नहीं गया है। और आपको पता होना चाहिए कि पिछला जो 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 पिछले छः सात महीने थे वो इलेक्शंस के महीने थे और उस वक्त कंस्ट्रक्शन से जुड़े हुए जितनी भी कंपनियां थी उसमें गिरावट चल रही थी। अगर तीन साल की अगर हम बात करें तो तीन साल में हालांकि 3.25% की गिरावट है। इस बीच सेवेंटी टू रुपीज़ तक का इसने हाई भी बनाया हुआ था और थर्टी रुपीज़ तक का लो भी इसने बनाया है। दस साल की अगर हम बात करेंगे तो दस साल में ManInfra के शेयर में हालांकि डेटा अवेलेबल नहीं है क्योंकि कंपनी इतनी पुरानी नहीं है, 2010 से इसका डेटा अवेलेबल है और तब ये शेयर सेवेंटी नाइन रुपीज़ तक ट्रेड कर चुका है, सेवेंटी नाइन रुपीज़ तक ट्रेड कर चुका है। उसके बाद आप देखिए भयंकर गिरावट आ गई। 2012 में ये शेयर उन्नीस रुपये तक चला गया था और उसके बाद फिर से तेजी आई, फिर गिरावट, फिर तेजी, फिर गिरावट, फिर तेजी, अब फिर से गिरावट आई है तो वापस से तेजी की एक्सपेक्टेशन इसमें की जा रही है। बात करें देखिए कंस्ट्रक्शन एंड इंजीनियर से जुड़ी हुई ये इंडस्ट्री है, 860 करोड़ का इसका मार्केट कैप है, माइक्रो कैप स्टॉक है ये। और एनएससी में अगर बात करेंगे तो ऑलमोस्ट ढाई लाख के अराउंड इसका वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिल रहा है। नतीजे मार्च के आ चुके हैं और बेहतरीन बेहतरीन इसके नतीजे हैं, इसके नतीजे बेहतरीन है। यहाँ पर अगर नेट सेल्स की अगर हम बात करें तो नेट सेल्स हालांकि मार्च 2018 में 222 करोड़ का नेट सेल हुआ करता था, जो दिसंबर 2018 आते आते 44 करोड़ तक सिमट के रह गया। लेकिन मार्च 2019 में 134 करोड़ तक पहुंचा है, मतलब पिछले क्वार्टर के कंपेयर में 200% का ग्रोथ है, 200% का ग्रोथ। यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जब मार्च 2018 में इसका 222 करोड़ का जब बिजनेस था, 222 करोड़ का इनका जब बिजनेस था, तब ये शेयर अराउंड ट्रेड कर रहा था पचास रुपए से भी ऊपर ट्रेड कर रहा था, ठीक है। यहाँ पर मार्च की अगर मैं बात करूं तो देखिए इस क्वार्टर में जब शेयर पचास रुपए से भी ऊपर ट्रेड कर रहा था, यहाँ पर ये वो चार्ट है, साठ से पचास रुपए के बीच में ये शेयर ट्रेड कर रहा था। और नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो नेट प्रॉफिट मार्च 2018 में 22 करोड़ के आसपास का था, दिसंबर 2018 आते आते वो 2 करोड़ में सिमट के रह गए, मतलब भयंकर तरीके से गिरावट आई थी। और मार्च 2019 में 12 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, मतलब 400 से 500 परसेंट का ग्रोथ यहाँ पर है। लेकिन देखो दिक्कत जो आई है वो प्रॉफिट मार्जिन में है। प्रॉफिट मार्जिन में बहुत ज़्यादा दबाव बना हुआ है, बहुत ज़्यादा दबाव। यहाँ पे मार्च 2018 में 39.04% का इनका प्रॉफिट मार्जिन था, जो दिसंबर 2018 आते आते 36.06% जो सिक्स तक रहा, मतलब गिरावट आई। लेकिन मार्च 2019 में देखिए नेट सेल्स बढ़िया है, नेट प्रॉफिट बढ़िया है पिछले क्वार्टर के कंपेयर में, लेकिन दबाव बना है प्रॉफिट मार्जिन में। प्रॉफिट मार्जिन इनका 13.93 तक रहा है, मतलब 22% से भी ज्यादा की गिरावट है। अब यहाँ पर देखिए शेयर होल्डिंग की बात करें तो अच्छी चीज़ है कि प्रमोटर्स ने यहाँ पर अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। जो होल्डिंग प्रमोटर्स के दिसंबर 2018 तक 64.01% हुआ करती थी, अब वो 64.16% हो चुकी है। प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग यहाँ बढ़ाई है, ये अच्छा, ये बहुत ही अच्छा साइन हो सकता है। एफ की बात करें तो एफ के पास 0.85% की होल्डिंग है। देखिए म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस कंपनी इसमें इन्वेस्टेड नहीं है। नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास 33.96% की होल्डिंग है। अदर डीएस के पास 1.03% की होल्डिंग है। देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग काफी ज्यादा है, 64.60% की है, लेकिन फिर भी, फिर भी एक भी शेयर प्रमोटर की तरफ से गिरवी नहीं है। एक भी म्यूचुअल फंड ने पैसा नहीं लगाया, कोई बात नहीं, लेकिन 14 एफ आई इसमें इन्वेस्टेड हैं। अब बात करेंगे प्रमोटर्स विथ हाईएस्ट होल्डिंग की, तो पराग किशोर शाह है जिनके पास 33.26% की होल्डिंग है। अब हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर्स की बात करें तो सुकेतु रमेश शाह है जिनके पास 2.01% की होल्डिंग है। अब इंडिविजुअल इन्वेस्टर होल्डिंग देखेंगे तो 23.73% इंडिविजुअल इन्वेस्टर होल्डिंग है। और अगर डिविडेंड की बात करें देखिए तो डिविडेंड पे कर रहा है ये शेयर, ये शेयर डिविडेंड पे कर रहा है 63% का डिविडेंड पे कर रहा है, मतलब पर शेयर आपको एक रुपए छब्बीस पैसे यहाँ पर मिल रहे हैं। देखिए तीस रुपए पैंतीस रुपए का आसपास का शेयर है और आपको एक रुपए से भी ज्यादा का डिविडेंड पे कर रहा है और पिछले साल ही सितंबर में ही डिविडेंड इसने पे किया है। अच्छी बात है, इस साल भी बहुत जल्दी आपको डिविडेंड भी मिलेगा इसका। अगर मैं मनी कंट्रोल में जाऊं तो ManInfra को लेकर मनी कंट्रोल में देखिए hundred percent, hundred percent buying recommendation है। सब लोग इसमें कह रहे हैं कि आप इसमें खरीदारी कर सकते हैं, बढ़िया बढ़िया पैसा इसमें बनेगा। और अगर मैं यहाँ पर इसके पी की बात करूँ तो 20.24 का इसका पी है, जबकि इंडस्ट्री पी है 22.71। बुक वैल्यू देखेंगे तो 29.76 की है, प्राइस टू बुक वैल्यू 1.15 की है, ईपीएस 1.69 है और डिलीवरी 62.11 की डिलीवरीज है। और अगर मैं यहाँ पर इसके फाइनेंशियल्स की बात करूं तो देखिए इनके ऊपर कर्जा है, लेकिन वो बहुत कम है, बहुत कम है, सिर्फ 10 करोड़ का कर्जा है, 10 करोड़ का कर्जा है, वो कोई कर्जा नहीं है क्योंकि इनके नेट प्रॉफिट और नेट सेल्स काफी बढ़िया यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं और उसके अगेंस्ट में 816 करोड़ के टोटल असेट्स है इनके पास। अगर देखिए म्यूचुअल फंड की तो होल्डिंग हालांकि इसमें है ही नहीं। तो देखिए आने वाले दिनों में मुझे इसका फ्यूचर इसलिए अच्छा लग रहा है क्योंकि आ, सिर्फ यही नहीं, बहुत सारी कंस्ट्रक्शन से जुड़ी हुई कंपनियां हैं जिनके फ्यूचर आने वाले दिनों में अच्छे होते हुए दिखाई देंगे, जैसे कि दिलीप बिल्डकॉन हो गया, अशोका बिल्डकॉन हो गया। एक और अगर स्मॉल कैप में अगर आपको चूज करना है तो ManInfra एक बढ़िया ऑप्शन आपके लिए हो सकता है, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा सरकार बन चुकी है, मतलब सरकार बनेगी अभी 30 तारीख को शपथ विधि इनका हो जाएगा, उसके बाद से अपना कारभार संभाल लिया जाएगा और सबको आने वाले दिनों में प्रोजेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन का काम चलेगा। देखिए इन सब, ये सब सारी चीजें होने में अभी 2-3 महीने लगेंगे, ठीक है, लेकिन जो मार्केट होता है ना वो 2-3 महीने का वेट नहीं करता। मार्केट उससे पहले आने वाली, मार्केट हमेशा 2 महीना आगे चलता है, वो आने वाली चीजों को उससे पहले प्रिडिक्ट करता है और लोग उसमें खरीदारी करना शुरू करते हैं, ताकि अगर आप 2-3 महीने बाद अगर आप देखेंगे इसके शेयर्स में तो इसमें तेजी आ जाएगी और आपको ये वाला प्राइस शायद ना मिल पाए, ठीक है। तो अगेन मैं कहूँगा डेफिनेटली बढ़िया स्टॉक है, आप खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन जैसे कि मैं अपने हर वीडियोस में कहता हूँ, आप जब भी किसी शेयर में खरीदार, आप जब भी किसी शेयर में खरीदारी करें तो एक साथ सारे के सारे शेयर बिल्कुल भी ना खरीदें। अगर आपको इसमें 1000 शेयर्स की क्वांटिटी खरीदनी है तो आप 50-50 की छोटी-छोटी क्वांटिटीज में बाय करें, ताकि अगर मानिए कि थोड़ी बहुत गिरावट अगर आ भी जाए तो आप वापस से थोड़ी खरीद कर अपनी एवरेज को मेंटेन कर पाए। तो यही मैं कहूँगा, छोटी क्वांटिटी खरीदिए ताकि आपका पैसा एक साथ कहीं एक जगह पे ना फंसे और आपके पास, और हमेशा मार्केट में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो हमेशा थोड़ा पैसा बचा के रखो, ऐसा नहीं कि जितना पैसा है सारा का सारा डाल दिया, क्योंकि देखिए अपॉर्चुनिटीज ना कभी भी किसी भी शेयर्स में निकल के आ सकती है, तो बेटर है थोड़ा पैसा बचा के रखे। अगर आपको 100 शेयर खरीदना है इसमें, सॉरी 1000 खरीदना है तो 50 की क्वांटिटी में छोटे छोटे और शेयर्स खरीदिए तो आपके लिए बेहतर रहेगा। तो इसी के साथ इस वीडियो को एंड करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगेन अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you.